हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं आपका BalmikeeINSTITUTE OF ACCOUNTS AND TECHNOLOGY में HTML5 सीखने की सीरीज में। आज हम लोग lecture 8 देख रहे हैं, जिसमें हम लोग WYSIWYG html editor क्या होता है ये जानेंगे। हम लोगों ने अपने पिछले क्लास में ये देखा था कि हमारे HTML Editors दो तरह के होते हैं, टेक्सचुअल HTML editor और WYSIWYG HTML editor, जिसमें टेक्सचुअल HTML Editors के बारे में हम लोगों ने पीछे क्लासेस में पढ़ा था और हम लोग अपने इस कोर्स में टेक्सचुअल HTML Editors को ही यूज करेंगे और WYSIWYG HTML Editors क्या होता है ये अभी हम देखेंगे। तो हमारा जो WYSIWYG HTML editor होता है, जैसा कि आप WYSIWYG इसका नाम देख रहे हैं, तो W stand for what, Y for you, S for C, I for is, W for what, U for Y for you और G for get. तो what you see is what you get, यानी WYSIWYG editor. तो WYSIWYG editor जैसा इसके नाम से ही आपको क्लियर है कि ये आपको एग्जैक्टली वही रिजल्ट देता है जैसा कि आपको दिखता है। जिसका मतलब जब आप website को डिजाइन कर रहे होंगे तो जो आपको लुक वहां पर दिख रहा होगा वही लुक जब आप अपनी website को होस्ट करते हैं, लाइव प्रीव्यू करते हैं लाइव सर्वर पे, तो वहां पर भी वैसे ही दिखेगा, यानी दोनों में कोई फर्क नहीं होता है। अच्छा, इसमें एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा होती है। यदि आप कोई चेंजेस करते हैं तो वो एक्यूरेसी आपको बहुत ही मिलती है, यानी कि अगर मैंने कोई चेंजेस कर दिया तो मुझे कोड में वो ऑलरेडी चेंजेस हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो भी चीज़ें मैं डिजाइनिंग्स में चेंज कर दूंगा तो वो कोड, कोड में भी चेंजेस हो जाएंगे। ये चीज़ें भी मैं आपको दिखाऊंगा, प्रैक्टिकली दिखाऊंगा एक WYSIWYG HTML Editors पे ही काम करके, ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए जो भी मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। अच्छा, WYSIWYG का सबसे बड़ा बेनिफिट हम लोग को ये मिलता है कि हम कोई भी चेंजेस तुरंत कर सकते हैं और उसका डिस्प्ले कैसा होगा लाइव website पे ये भी तुरंत देख सकते हैं। और ये सारा काम जब हम website को डेवलप कर रहे होते हैं तब भी कर सकते हैं। अच्छा, इसका सबसे बड़ा बेनिफिट हमें ये मिलता है कि हम लोग बहुत ही कम समय में कोई भी website को डेवलप कर सकते हैं, या अगर मैं ये कहूँ कि आप कुछ ही घंटों में या कुछ मिनटों में एक छोटी सी website को डेवलप कर सकते हैं, जबकि अगर आप कोडिंग के जरिए करें तो ये पॉसिबल नहीं है। एक बात आपको और मैं बता दूं लास्ट में कि ऑलमोस्ट जितने भी WYSIWYG HTML Editors हैं ये सभी ड्रैग एंड ड्रॉप की फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, और ड्रैग एंड ड्रॉप की फैसिलिटीज का यूज करके आज की डेट में 80% website डेवलप की जा रही हैं। 80% आप समझ सकते हैं। तो मैं ये नहीं कर, ये नहीं कर रहा हूं कि सारे WYSIWYG Editors आपको ड्रैग एंड ड्रॉप की फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट सभी, ऑलमोस्ट सभी करते हैं, लेकिन कुछ नहीं करते हैं।
यहाँ पर आप देखिए मैंने WYSIWYG HTML Editors की कुछ लिस्ट लिखी है। ये मेनली दो तरह से यूज हो सकते हैं। एक तो हम, हम लोग इसे सॉफ्टवेयर की तरह अपने सिस्टम पे इंस्टॉल कर लेते हैं, इसे तब यूज कर सकते हैं। दूसरा, हम ऑनलाइन website बिल्डर्स को भी यूज कर सकते हैं, यानी WYSIWYG हम ऑनलाइन भी यूज कर सकते हैं और ऑफलाइन भी यूज कर सकते हैं। जैसे आप देखिए Adobe, Adobe Dreamweaver CC, ये हमने टेक्सचुअल एडिटर में भी मैंने आपको बताया था। ये एक कॉमर्शियल होता है, इसे यूज करने के लिए आपको कुछ पे करना होता है, कुछ चार्जेस इसके लगते हैं। ये ओपन सोर्स नहीं है। और एडोब ड्रीमवीवर जो हमारा है, इसमें दो चीज़ें होती हैं एक साथ, यानी एक हमारा ये जो है डिजाइन टैब होता है और एक दूसरा होता है कोड। हम कोड टैब पे क्लिक करके हम कोडिंग्स कर सकते हैं और डिजाइन टैब पे क्लिक करके हम डिजाइनिंग्स कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर हम जो डिजाइनिंग करेंगे उसकी कोडिंग यहाँ पर बनती जाती है और यहाँ पर अगर हम कोई कोड लिखते हैं तो उसकी डिजाइनिंग यहाँ पर बनती जाती है। तो हम कोड टैब पे क्लिक करके कोड देख सकते हैं और डिजाइन टैब पे क्लिक करके डिजाइन देख सकते हैं। तो ये हमारा WYSIWYG HTML Editors, Editors का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। अच्छा, आप फ्रोला को भी यूज कर सकते हैं, editorjs को भी यूज कर सकते हैं और टाइनी एमसीई को भी यूज कर सकते हैं। लेकिन ये लिस्ट यहीं खत्म नहीं होती है, बहुत लंबी लिस्ट है। ये मैंने यहाँ पर कुछ ही नाम लिखे हैं आपको समझने के लिए, लेकिन ये लिस्ट बहुत लंबी है, आपको जो यूज करना आप कर सकते हैं। लेकिन हम लोग अभी एचटीएमएल को सीखने जा रहे हैं, तो एक एज ए बिगनर अगर मैं आपको रिकमेंड करूँ तो आपको WYSIWYG का यूज नहीं करना चाहिए, आपको टेक्सचुअल HTML editor का यूज करना चाहिए, क्योंकि हम लोगों को टैग सीखना है, वो टैग काम क्या करते हैं, उसको ब्राउजर डिस्प्ले किस तरह से करता है, ये सारी चीज़ें हमें सीखनी है। तो हम लोग टेक्सचुअल HTML editor का ही यूज करेंगे और आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा कि आप WYSIWYG या ड्रैग एंड ड्रॉप की फैसिलिटीज से बचें। हाँ, जब आपको HTML, CSS आप प्रोफेशनल हो जाएं तो आपको मैं एडवाइस करूंगा कि आप हमेशा WYSIWYG को ही यूज करें, क्योंकि आपको टाइमिंग की बहुत बचत होती है। अगर हम कोई कोड, हमें 1000 लाइनों का कोड लिखना है और मैं उस कोड को कुछ डिजाइनिंग तैयार करके मैं कंप्लीट कर लेता हूं, तो वो कुछ मिनटों में मैं उस काम को कर लूँ या मैं उस कोड को पूरा टाइप करूँ, बेहतर चॉइस आपके पास क्या है, डिजाइनिंग कर लेना और कोड तो अपने आप तैयार हो जाएगा। हाँ, अब हम लोग बात कर लेते हैं ऑनलाइन website builder की। तो इसमें देखिए जैसे H T M L L G dot com है, विक्स डॉट कॉम है और वर्डप्रेस डॉट कॉम है। अगर मैं पॉपुलैरिटी के लिहाज से बात करूं तो विक्स डॉट कॉम और वर्डप्रेस डॉट कॉम ये बहुत ही पॉपुलर हैं। हम लोग विक्स डॉट कॉम पे जाते हैं, उस पर रजिस्टर्स करते हैं। अपनी website के लिए हम लोग को जो कंपोनेंट्स चाहिए, इमेजेस, जो भी चीज़ें चाहिए, हम लोग वहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, हमारी website कंप्लीट हो जाती है। और इसके लिए हमें बहुत समय नहीं लगता है, कुछ ही मिनटों का समय लगता है और हमारी website कंप्लीट।
तो ये सारी चीज़ें प्रोफेशनल्स के लिए हैं, जिनको कि एक दिन में दो दो चार चार दस दस website बनानी है, मेंटेन करने हैं, या जो किसी लंबे प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं। लेकिन as a student, as a beginner labour हम लोग को WYSIWYG HTML editor का यूज नहीं करना चाहिए। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका एक एग्जाम्पल, जिससे कि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि हम लोग WYSIWYG HTML Editors का यूज करते कैसे हैं। तो हम लोग अपने ब्राउजर में गूगल ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ H T M L G dot com, जो कि अभी मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया था। अब देखिए मैंने सर्च किया तो मुझे क्या मिला, मुझे मिला online WYSIWYG HTML editor. जी अभी तो हम लोग इसी WYSIWYG की बात कर रहे थे कि WYSIWYG HTML editor होता क्या है, लेकिन देखिए ये क्या है, online WYSIWYG HTML editor. तो online WYSIWYG HTML editor, चलिए मैं इसे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ यह है कैसा। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमें कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखता है, आप यहाँ देख सकते हैं। ये यहाँ पर एक अलग से आपको ये विंडो दिख रही है, ये यहाँ पर कुछ कंपोनेंट्स हैं, टूल्स हैं, ये यहाँ पर हमें एक स्पेस मिल रहा है जहाँ पर हम कुछ डिजाइनिंग कर सकते हैं, और ये हमारा कोडिंग का स्पेस है जहाँ पर हम कुछ कोड लिख सकते हैं। यानी यहाँ पर हम अपने जो भी कोडिंग्स वगैरह हैं वो कर सकते हैं, यहाँ पर हम जो भी डिजाइनिंग्स करना चाहें वो कर सकते हैं। तो ये सारी, ये दोनों चीज़ें आपको साइड बाय साइड दिखती रहेंगी, इसलिए मैंने आपको H T M L G dot com को ओपन करके बताया है कि आप इन चीज़ों को समझ सकें। तो चलिए यहाँ पर मैं पहले कुछ कोडिंग करते के दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए मुझे एक हेडिंग यूज करनी है, तो सबसे पहले मैं यहाँ से एक हेडिंग ले लूँगा। हेडिंग मुझे दूसरे लेवल की चाहिए, हेडिंग टू। तो यहाँ देखिए इस कोड पे ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर आपको दिख, दिख जाएगा एक टैग। यहाँ पर आप यहाँ पर ध्यान देते रहिएगा इस पूरे पोर्शन पे, जो इधर हम काम करेंगे वो यहाँ पर आपको दिखता रहेगा। अब यहाँ पर हेडिंग्स में मैं टाइप करता हूँ वाल्मीकि। अब देखिए कोड में भी साथ साथ टाइप हो रहा है, institute of accounts and technology. ठीक, अब ये हेडिंग मुझे थोड़ा बोल्ड चाहिए, तो देखिए अभी यहाँ पर अगर आप देखेंगे इस कोड में तो बस एच टू टैग है और बीच में एक कंटेंट लिखा हुआ है। ये हमारा कंटेंट है, हम लोगों ने पढ़ा है अभी पीछे, और ये एच टू हमारा एलिमेंट है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ओपनिंग टैग, क्लोजिंग टैग और बीच में कंटेंट, ये पूरे मिला करके हमारे एलिमेंट बनते हैं। अब मैं इसका कलर करता हूँ रेड। मुझे क्या करना है, कलर इसका रेड करना है, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से और यहाँ से टेक्स्ट कलर को मैं करता हूँ रेड। रेड करते हैं वहां पर देखिए एक एट्रीब्यूट आ जाएगा ओपनिंग टैग में, ये देखिए यहाँ पर इसने स्पेन टैग लगा दिया है। हर जो भी हमारे WYSIWYG HTML editor होते हैं इनकी कोडिंग करने के तरीके अलग होते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा वाल्मीकि इंस्टीट्यूट ये रेड हो गया, यहाँ पर कोड में भी इसको रेड कर दिया गया है।
अगर मैं आपको दिखाऊं, देखिए यहाँ पर स्पेन स्टाइल कलर और हैश एफ एफ ये कलर कोड आ गया है। तो अगर मैं यहाँ पर कलर कोड को मैं ब्लू कर दूं, मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ, देखिए ब्लू, और मैं यहाँ लिख देता हूँ ब्लू। तो जब यहाँ पर मैं ब्लू लिखूंगा तो क्या होगा, देखिए ब्लू लिखते ही यहाँ पर ये कलर ब्लू हो गया। अभी क्या था, अभी रेड था। अगर मैं यहाँ पर टाइप कर दूं रेड, देखिए तो मैंने रेड कर दिया तो यहाँ कलर रेड हो गया। यानी कि जो आप यहाँ देख रहे हैं वो आपको कोड में मिल रहा है, जो चेंजेस आप कोड में कर रहे हैं वो आपको यहाँ मिल रहा है। इसको मैं बोल्ड करना चाहता हूँ तो यहाँ पर देखिए सिंपली मैं बोल्ड कर दूँ। अब यहाँ पर देखिए एक बोल्ड टैग भी लग गया, स्ट्रॉन्ग, ठीक। अच्छा, अब इसके बाद मैं कुछ और लिखना चाहता हूँ, पैराग्राफ। तो मैंने इंटर सिंपली प्रेस किया और यहाँ पर मैंने लिख दिया कि वेयर, या वेयर ना लिख करके मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ लर्न सी। आप यहाँ हमारे यहाँ सी भी सीख सकते हैं, सी प्लस प्लस भी सीख सकते हैं, जावा, जावा एस सी स्टैंडर्ड एडिशन और जावा इंटरप्राइजेज एडिशन, उसके बाद पाइथन, एच टी एम एल हम लोग सीख रहे हैं अभी, सी एस एस। देखिए जो चीज़ें मैं यहाँ टाइप कर रहा हूँ कोड में भी वो कोड हमारे बनते जा रहे हैं। जावा स्क्रिप्ट, पीएचपी, माई एसक्यूएल और भी बहुत कुछ आप सीख सकते हैं। तो ये देखिए जैसे हम यहाँ कोड में लिखते जा रहे हैं कोड हमारा बनता जा रहा है। अब सपोज मुझे यहाँ पर एक टेबल तैयार करना है, जनरली मैं ऐसे ही कुछ टेबल ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ से ड्रॉ टेबल कर लेता हूँ ये, और मैं यहाँ पर फोर इंटू टू का टेबल तैयार करता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ये कोड सारे बन गए। अब यहाँ पर मैं कुछ भी लिखता हूँ वो इन टेबल के बीच में हम लिख सकते हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ जैसे नेम, क्लास, स्कूल, एड्रेस, ठीक। अब देखिए यहाँ पर कोड में नेम, क्लास, स्कूल, एड्रेस आता गया। अब देखिए या तो इतना लाइन में पूरा कोड टाइप करता और इतना कोड टाइप करने के बाद ये पूरा मैं तैयार करता, ये तैयार होता। तो बेहतर क्या है, इस कोड को पूरा टाइप करना या इधर से डिजाइनिंग करना। तो WYSIWYG में हम लोग डिजाइनिंग करते हैं और हमें ये वही दिखता है जैसी website बन के हमें दिखेगी। लेकिन हमें एच टी एम एल के अंदर हमें इस कोड को सीखना है, ये पूरी कोडिंग सीखनी है कि कोडिंग हम लिखेंगे कैसे। यहाँ पर विथ 25% टी डी का मतलब क्या है, यहाँ पर ये कोलैप्स का मतलब क्या है, कोलैप्स विथ 100% क्या है, बॉर्डर्स क्या है, ये सारी चीज़ें, स्पेन टैग क्या है, ये सारे एक एक चीज़ें मुझे समझनी है, हमें एक एक चीज़ों को पढ़ना है। तो इसलिए हम लोग टेक्सचुअल एच टी एम एल editor का यूज करेंगे। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि WYSIWYG क्या होता है और जो है टेक्सचुअल एच टी एम एल editor क्या होता है। टेक्सचुअल एच टी एम एल editor में हम लोग ये काम करेंगे जो इधर कोड है, और WYSIWYG H T M L editor में हम लोग ये काम करेंगे जो यहाँ हम लोग इस साइड कर रहे हैं।
तो ये चीज़ें हैं, दोनों का डिफरेंस मैंने आपको दिखा दिया एक साथ। और अब हम लोग अपने अगले क्लास में अपने हम लोग कोड पे आएंगे। तो चलिए आज का क्लास हम लोग एंड करते हैं और उम्मीद है कि आपको WYSIWYG HTML editor अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी यदि कोई डाउट्स है तो आप हमें हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।